हेलो बच्चो गर्म और मैं मिलके आपके सामने एक कहानी प्रसुत करने जा रहे हैं जो की है व्यंजनों की कहानी की व्यंजनों में उठी मात्रा कैसे आई तो कहानी शुरू करते हैं बच्चो एक घर था उसमें सारे व्यंजन रहा करते थे मम्मी पापा चाचा ताओ बुआ फूफा जितने भी व्यंजन थे सब एक साथ रहते थे तो जो का व्यंजन था वो थी मम्मी और खा व्यंजन था वो थे पापा और सब मतलब फा बाला ये सब थे बच्चे तो मम्मी पापा ने बच्चों से कहा कि कोई भी बाहर नहीं जाएगा हमसे पूछे भी नअ अगर तुम लोग बाहर जाओगे तो बाहर जाना तुमारे लिए खत्रा है तो और सब ने तो अपने मम्मी पापा की बात मानी लेकिन जो लाग एंजन था उसने मम्मी पापा की बात नहीं मानी और वो अपने घर से बाहर निकल गया बाहर निकल के वो चलते चलते जंगल के बीच में आ गया यहाँ ए घना जंगल था वह रास्ता भटक गया उसे डर लग गया कि अब मैं कहां जाओं तो वो जोर जोर से रोने लगा रात भी हो गई थी उसे डर भी लगने लगा तो उसने रोना शुरू कर दिया उसकी रोने की आवाज किसी को सुनाए दी वो कौन थे? वो थे स्वर एक पेड में स्वर रहा करते थे तो उसकी रोने की आवाज, उनांग के स्वरने, ला की रोने की आवाज सुनी, तो उसने लाव एंजन से का, तुम डरो मत, मेरे पास बहुत लंबी पूछ है, उसने का, मेरे पास बहुत लंबी पूछ है, और मैं अपने इस पूछ को नीचे ऐसे करके फैकता हूं, तुम इस पे चड़ो और मेरे पास उपपर आ जाओ तो लाव एंजंग बहुत खुश हुआ उसने का अच्छा वहल उसने पूछ पकड़ी और चड़ते हुए वे उ के पास स्वर के पास पेड़ में बैड़ गया उने कहा कि तुम राद बर मेरे साथ रहो हमारे साथ रहो और सुभे तुम वापस चला जाना तो लावने अपनी पूँच जो थी लाव को दे दी अब उने कहा अब तुम लाव नहीं हो अब तुम लू हो तो वो है इस बास से बहुत खुश हुआ है जब सुबह सूरज उगा तो ला लू बनकर अपने घर गया तो अब वो ला नहीं वो क्या हो चुका था लू तो उसने अपने सब घरवालों से कहा कि अब मैं ला नहीं हूँ अब मैं लू हूँ उसने अपनी पूरी कहानी सुनाई और उसने बताया कि उने अपनी पूछ मुझे दे दी और मुझे लू बना दिया इससे घर के सभी लोग तो बहुत खुश हुए उन सब ने कू की मात्रा ले ली तो काकू बन गिया खाकू बन गिया गागू बन गिया चाचू बन गिया लेकिन जो रा वेंजन था वो बहुत नक्चड़ा था उसने का नहीं मैं तो नहीं लूंगा पूँच उसने का अगर लूंगा भी तो मैं अपने नीचे पूँच नहीं लगाऊंगा उसने का मैं तो पीट पे पूश लगाऊंगा तो बच्चों जो ऊकी मात्रा होती सारे वेंजनों में तो नीचे लगती है और रहा ऐसा वेंजन है जिसमें ऊकी मात्रा हमेशा उसके पीट में लगती है तो बच्चों बताओ आपको ऊकी मात्रा की कहानी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो मुझे कमेंट में जरूर बताना तो अगली कहानी तक के लिए बाबाई